हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास एट एक्ससाइज 8.3 एक्ससाइज 8.3 के कोशें नमबर 125 हमारे कम्प्लेट हो चुकें आज हम पढ़ेंगे कोशें नमबर 6 कोशें नमबर 6 है हमारे पास अरिफ तुक ए लोन और रुपीज 80,000 फ्रोम ए बैंक एक बैंक सेहर इपने 80,000 फ्रोम का लोन लिया इफ दा रेट ओफ इंटरस्ट इस 10% पर अन्वाम और रेट ओफ इंटरस्ट इस 10% फाइंड दा दिफ्रेंस इन अमांट से ही वोड़ बी पेइंग आफ्टर वन फ्रेक्शन वन बाई टू एर्स इफ दा इंटरस्ट इस यह बताना में कितना डिफ्रेंस होगा जब वो वन फ्रेक्शन वन बाई टू एर्स के बाद उसको वापिस पे करेगा और इंटरस्ट कैसा है कंपाउंड अन्वली और सेकेंड में हैं कंपाउंड हाफ इयर्ली अब दोनों के लिए निकाल के दिखाएंगे हम पहले कंपाउंड एन्वली निकालें कंपाउंड हाफ इयर्ली कंपाउंड एन्वली में क्या है प्रिंसिपल हमारे पास 80,000 है टाइम है वन फ्रेक्शन वन बाई टू एर रेट हमारे पास दे रखी है 10% अब अमाउंट फोर वन फ्रेक्शन वन बाई टू है पहले वन एर के लिए निकाल लेंगे फिर वन बाई टू के लिए अमाउंट फोर वन एर वन एर का अमाउंट कितना आजाएगा 80,000 मिल्टिप्लाई 1 प्लस 10 बाई 100 पावर 1 0 से 0 कैंसल 10 बंजा 10 प्लस 1 11 तो क्या आएगा 80,000 मिल्टिप्लाई 11 बाई 10 0 से 0 कैंसल हो जाएगी 11 एट जां 88 और 3 टाइम 0 88,000 आया फिर हमाउंट पास हाफ एर का निकालना हाफ एर के लिए हमाउंट हो जाएगा सिंपल इंटरस निकाल देंगे इंटरस्ट फोर 1 बाई 2 यर प्रिंसिपल 88,000 मिल्टिप्लाई 10 मिल्टिप्लाई 1 बाई 2 और दिवाइड बाई 100 2 0 से 2 0 कैंसल 2 से कैंसल करदेंगे 440 और 10 की मिल्टिप्लाई 4400 आया अब टोटल अमाउंट हमारे पास कितना आएगा 88,000 प्लस 4400 दोनों को प्लस कर देंगे 92,400 है हमारे पास क्या क्या आया compound है Annually अमारे पास इंटरस अमांट आया दूसरा हमार पास second part में क्या compounded half yearly half yearly दे रखा है तो हम half yearly में करेंगे principle 80,000 है time हमार पास 1 fraction 1 by 2 year अब इसके अंदर half yearly करेंगे तो मैंने बताया थै time का हम double करते rate का half करते है time हमार पास 1 fraction 1 by 2 इसका double कर देंगे तो कितना आएगा 3 आएगा 3 half yearly rate हमार पास 10% है 10% का half कर देंगे 10 by 2 5% amount is equal to principle हमार पास 80,000 multiplying 1 plus rate हो गया 5 by 100 और power 3 times हमार पास 5 बन जा 5 5 से cancel कर देंगे 20 20 बन जा 20 plus 1 21 अब कितने times लेकेंगे 3 times तो 80,000 multiplying 21 by 20 multiply 21 by 20 21 by 20 3 times 0 है 3 times 0 cancel कर देंगे फिर 2, 2 जा 4, 4 जा 8 8 से cancel कर देंगे 10 आजएगा हमार पास तो क्या आएगा 21 multiply 21 multiply 21 multiply 10 यह आजएगा 92,610 यह हमारे पास क्या आया पाउडिट हाफ यरली का amount फिर हमें निकालना है difference इसका अमारे पास कितना था 92,400 यह 92,610 आ गया तो अब इसको अंसल कर गेंगे difference निकाल देंगे difference in amounts 92,610 मारिया ने 8,000 रुपे किसी बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे है शी वोड बी पेड इंटरस एट 5% पर अन्वल कंपाउड़े अन्वली और वो 5% पर अन्वली इंटरस पे कर रहे है find first में है the amount credit against our name at the end of the second year second year के last में उसके नाम पर कितना amount credit होगा अब principle कितना है? 8,000 है rate 5% है और time कितना दे रहे है? second year तो 2 year आगे हमार पास amount निकाल देंगे 8,000 multiply 1 plus 5 by 100 power 2 5 से cancel कर देंगे 20 आजेगा 20 बन जाए 20 plus 1 21 तो कितना time आएगा? 2 times 8,000 multiply 21 by 20 21 by 20 2 0 से 2 0 cancel 2 से कर देंगे हमारे पास 2 2 जाब 4 4 से कर देंगे 20 अब 21 multiply 21 441 multiply 20 8,820 the interest for the third year second में हमारे से पूछ ले कि third year के last में क्या interest होगा? अब third year का निकालना है तो principle 8,000 है rate 5% time कितना होजेगा? 3 year, 3 year, साल का निकालनेंगे हम amount हमारे पास 80,000 multiply 1 plus 5 by 100 power 3 अब हम इसको 3 times लिखेंगे cancel करेंगे 3 times 0 है 2 2 जा 4, 4 2 जा 8 अब 3 होगी multiply कर देंगे तो क्या आएगा? 9,261 3 साल का हमारे पास amount यह आजेगा जबकि 2 साल का यह आ रखा है हमारे पास तो 3 year में से 2 year का निकाल देंगे तो 3rd year का हो जाएगा interest for 3rd year 9,261 minus कर देंगे 8,820 क्या आजेगा? 441 यह हमारे पास क्या आया? इसका amount आएगा interest आजेगा 3rd year का next है हमारे पास question number 8 find the amount and the ci on rupees 10,000 10,000 रुपे का amount और ci हमें find करना for 1 fraction 1 by 2 years at 10% per annual compounded half yearly would this interest be more than the interest he would get if it was compounded annually तो यह पूछ रखा है कि इसका जो है वो interest ज्यादा होगा या कम होगा होगा तो कितना होगा principle देरखा 10,000 rate देरखा 10% half yearly है तो 10 by 2 कर देंगे 5% half yearly फिर time देरखा 1 fraction 1 by 2 इसका 2 times करेंगे 3 half yearly आजेगा amount निकाल देंगे 10,000 multiply 1 plus 5 by 100 power 3 cancel कर देंगे 20 और 21 जा 20 plus 1 21 21 by 20 लेकिंगे 3 times दे 3 times 0 cancel हो जाएगे फिर 2 से कर देंगे 5 पे अब इन तिनों की multiply करके 5 से multiply कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा 46,305 divided by 224 divided by 4 आ गया अब इसको solve करेंगे तो क्या आ जाएगा 11,576.25 अब CI निकाल देंगे हम CI यह मारे पास क्या आ जाएगा तोटल हमारे पास यह amount आ गया और यह हमारे पास principle था amount minus principle आ जाएगा 1576.25 यह हमारे पास क्या आ जाएगा CI आ जाएगा compound in half yearly का इफिट इस compound annually दूसरे में हमारे पास क्या है कि compound annually है तो principle 10,000 rate 10% है time 1 fraction 1 by 2 year है पहले तो 1 year का निकाल लेंगे amount for 1 year 10,000 multiply 1 plus 10 by 100 power 1 0 से 0 cancel 10 मंज़े 10 और 1 11 10,000 multiply 11 by 10 0 से 0 cancel कर देंगे 11 की और इसकी multiply 11,000 अब हम इंटरस्ट हाफ के लिए निकालना है 1 के लिए निकालना है तो जो मारे पास amount आ है वो principle हो जाएगा आफ के लिए interest for half year 11,000 multiply 1 by 2 multiply 10 by 100 2 0 से 2 0 cancel 2 से 5 पे cancel 110 multiply 5 आ जाएगा 550 अब हमारे पास total amount कितना आया 11,000 plus 550 यह आ जाएगा 11,550 CICI यह मारे पास कितना आ जाएगा यह total amount है amount में से principle को minus कर देंगे तो क्या आएगा 1550 यह तो मारे पास compound annually है यह मारे पास half yearly है तो कौन सा जाएगा है half yearly जाएगा है तो क्या बोल देंगे यह इंटरस्ट रूपीज 1,576.25 इस मोर दें रूपीज 1,550 तो क्या बोल देंगे compound half yearly है वो जाएगा है किसे compound annually next question number 9 find the amount which Ram will get on rupees 4,096 if he give it for 18 months annual interest being compounded half yearly हमें principle दे रुखा है 4,096 rate दे रुखा है हमारे पास 18 sorry rate में दे रुखा है 12 fraction 1 by 2 year शायद में note करना बूलेगे 12 fraction 1 by 2 year के लिए अब इसका हम चेंज करेंगे 12 to 24 और 125 by 2% आ गया और rate हमारे पास compound half yearly है half yearly है तो by में 2 कर देंगे इसका half कर देंगे 2 to 4 हो जाएगा 25 by 4 परसेंट है अब time हमारे पास 18 months है 18 months में हमारे पास कितने हो जाएगे 3 half yearly के कि एक हमारे पास 6 का होता है 6 month का तो 3 half yearly हो जाएगे amount निकाल देंगे 4096 multiply 1 plus 25 by 4 multiply अब टाइम है 3 25 से cancel कर देंगे 4 4 जाए 16 और 1 16 बन जाए 16 और plus 1 17 17 by 16 आजेगा 3 times 16 से जब हम cancel करेंगे तो completely cancel हो जाएगा 17 17 17 के multiply आएगी 4900 16 ही हमारे पास क्या आजेगा amount हमें amount ही find करना है next question number 10 the population of a place increased to 54,000 in 2003 at a rate of 5% per annual किसी place की जो population वो increase हो रहे है 54,000 किसे 2003 में at a rate of और किस rate पर 5% per annual find the population in 2011 अब देखो 2001 की निकालने 2003 की दे रखी है तो पहले की निकालने उसके लिए it means ही हमारे पास 2003 का है तो यह amount हो जाएगा तो क्या लिखेंगे amount of 2003 कितना है 54,000 rate हमारे पास कितना है 5% और time हमारे पास 2 year population would be less in 2001 than 2003 2003 से कम होगी 2001 में in 2 years here population is increasing it means population वो क्या हो गई increase हो गई कितनी हो गई देखो amount of 2003 is equal to principle of 2001 multiply 1 plus 5 by 100 power 2 आजएगा अब यह हमारे पास है नहीं और यह हमारे पास कितना है 54,000 अब 5 से cancel कर देए 20 21 जा 20 plus 1 21 21 by 20 आएगा 2 times इसको उदर लेके जाएगे 20 हमारा उपर जाएगा 21 डिवाइड में आएगा अब देखो 7 इसको हमने cancel कर दिया 3 से 3 7 जा 21 3 से 18,000 पे फिर 3 7 जा 21 3 से कर देंगे 6,000 अब 20 multiply 20 multiply 6,000 आजएगा और divided by 7 7 जा 49 आजएगा तो हमारे पास population कितने आजएगा इसको हम 49 से divide कर देंगे यह आएगा 48,980 approximately क्योंकि points में आएगा point में आएगा तो population कभी point में हो सकती से लिए हम क्या लिख देंगे approximately secondary का क्या दिर्ख है what would be its population in 2005 2005 में उसकी population क्या होगी अब 2005 में आगे निकालना है तो 2003 तक क्या में पता है तो principle कितना होजएगा 2003 में जितनी थी 54,000 multiply 1 प्लस 5 by 100 पावर 2 होगी क्योंकि 2 साल का गया तो 5 बंजा 5 5 से कैंसल कर देंगे 20 20 बंजा 20 प्लस 1 21 अब 54,000 multiply 21 by 20 multiply 21 by 20 0 से 0 cancel 2 तू जा 4 4 से कैंसल कर देंगे 135 सभी की multiply कर देंगे तो क्या आएगा 59,535 यह हमारे पास क्या आएगे 2005 की population next है question number 11 in a laboratory the count of bacteria in a certain experiment was increasing at the rate of 2.5% पर रावर इन्होंने यह बोल रखा है कि in a laboratory एक laboratory के अंदर bacteria count किये गे जो increase हो रहे किस rate से 2.5% पर रावर से find the bacteria at the end of 2 hours 2 गंटे के बाद में जो bacteria है वो कितने हो जाएगे if the count was initially 5,6,000 अगर जो अब भी है जो initially starting में जो count क्या हो कितना था 5 था लेके 6,000 था अब देखो principle अमारे पास कितना हो जाएगा 5,6,000 time अमारे पास कितना है 2 hour है और rate अमारे पास कितना है 2.5% after 2 hour number of bacteria 2 गंटे के बाद bacteria बताना हमे कितना है amount अमारे पास कितना आजाएगा 5,000 5,6,000 multiply 1 प्लस अब पॉइंट अपॉइंट को टाने के लिए 0 लगा देंग तो 1000 हो जाएगे 25 से cancel कर देंगे 40 40 बन जा 40 प्लस 1 41 41 by 42 टाइमस लिखेंगे 0 से 0 तो cancel हो जाएगी एक 4 से cancel कर देंगे 1,265 अब नहीं cancel होता तो इनकी multiply कर देंगे यह आजेगी 21,26,465 divided by 4 इसको 4 से divide करने के बाद आएगा 5,31,616.25 तो इसको आम अप्रोक्सिमेटल लिख देंगे number of bacteria after 2 hours और 5,31,616 अप्रोक्सिमेटली नेक्स्ट आम हर पास question number 12 इस scooter was bought at rupees 42,000 एक scooter 42,000 रुपे में खरीदा इस value depreciated at the rate of 8% per annual उसकी जो value है वो कम हो रही है value गिर रही है कितनी 8% per annual find its value after 1 year एक साल के बाद उसकी value क्या हो जाएगी जब भी हम कोई चीज़ खरीदे है तो एक साल या दो साल के बाद यह बोलते है कि उसकी value कम हो गई उसकी जो price जब वो कम हो गया तो कैसे कम हो गया अब कम हो गया तो minus होगा तो क्या होगा principle 42,000 है time हमारे पास 1 year और rate 8% amount निकाल देंगे 42,000 multiply 1 minus क्यों क्योंकि depreciated means कम हो रही है कम हो रही है तो minus कर देंगे और कोई चीज़ बढ़ती है कम plus करते हैं तो 1 minus 8 by 100 power 1 4 to 2 जाए 4 से 25 25 बन जा 25 25 में से minus कर देंगे 2 कितना हैगा 23 by 25 अब 25 से cancel कर देंगे 1,680 multiply 23 दोनों की multiply आएगी 38,640 hence the value of scooter after 1 year is एक साल के बाद जो scooter है उसकी value कितनी होगी 38,640 रुपीज ये थी हमारी exercise 8.3 ओके, thank you कितने हो ही आएगी कितने हो कितना ही देंखे थी हाँ थी हमारी